सब तमाम लोग, ये तमाम लोग चंद्रशेखर आज़ाद के हाथों को मजबूत करने के लिए कहीं ना कहीं संकल्पित हो चुके हैं।
तो हमें तो गर्व है जी, हमें गर्व ये है कि ऐसा भाई हमारा अभी एक पहुंचा है संसद में। हमारा सोच है, हमारा विचार है, हमारे सभी लोगों को ऐसा सोच विचार है कि हमारा संसद में वहाँ चंद्रशेखर भाई जैसा पचास लोग पहुंचे।
और वही दहाड़ेंगे और हम पचास क्या हम सौ भी संसद में खड़े कर देंगे। आज़ाद भाई समाज के लिए हम खूब मेहनत करेंगे। पहले दिन ही संसद में गए थे और पहले दिन ही उन्होंने इतनी आवाज़ निकाली थी हमारे लिए वो।
इनको पीएम बनाने की मेरी कोशिश बहुत जारी रहेगी।
इधर से सीएम, इधर से पीएम।
अरे वही सर, जो भी प्रधानमंत्री बनने का अच्छा। मैं सोच रहा हूँ कि आज संसद बने हैं, प्रधानमंत्री बने।
कांग्रेस बीजेपी का पाला छोड़ करके और ये जो बहुजन समाज है अब इसके पास एक विकल्प है चंद्रशेखर आज़ाद को लेकर के, जैसे बाबूजी ने बताया, तो आपको क्या लगता है कि अब समय आ गया है?
समय आ गया है, ज़्यादा देर नहीं है, बहुत थोड़ी ही देर है।
चंद्रशेखर भाई जो भी काम कर रहे हैं अच्छा कर रहे हैं और उनके साथ में हम लोग सहयोग करेंगे जम के।
तन मन धन वोट भी चाहिए।
हाँ, वोट देंगे सर।
चंद्रशेखर भाई अच्छे आदमी हैं और सबके लिए बीच में जाके काम भी करते हैं, सबका बात भी सुनते हैं।
मतलब पब्लिक के बीच में जाना, जो पीड़ित हैं उनसे मिलना, उनके दुख दर्द, उनकी तकलीफ को समझना, ये कहीं ना कहीं एक प्रभाव डाल रहा है लोगों में।
हाँ बिल्कुल सही बात है सर।
तो हम लोगों को उम्मीद है कि हम लोगों के अंदर में शक्ति है, उस शक्ति को चंद्रशेखर को अभी नहीं तो कल है अवश्य होगा कि कल आने वाला समय में चंद्रशेखर ही इस देश का प्रधानमंत्री बनेगा।
इस बात से अंदाज़ा लगाइए कि लगभग अब 10 से साढ़े दस बजे का टाइम है और इस वक्त मैं फरीदाबाद के बापू नगर में हूँ और ये तमाम लोग आप देखिए कि लोग हमसे बात करने के लिए काफ़ी उत्सुक हैं चंद्रशेखर आज़ाद को लेकर के। और वो उत्साह की एक वजह ये भी है कि हरियाणा में विधानसभा के चुनाव होने हैं और कल विधानसभा चुनाव को लेकर के जो चुनाव आयोग है उसका नोटिफिकेशन भी आ चुका है। एक अक्टूबर को यहाँ पर चुनाव होगा और जो पार्टी है, जो उनका संगठन है, वो लगातार निरंतर लोगों से जो है जनसंपर्क मिलाने में लगा हुआ है। इसी कड़ी में बातचीत करेंगे इन तमाम लोगों से कि ये चंद्रशेखर आज़ाद को लेकर के क्या सोचते हैं और राजनीति में उनको कहाँ देखना चाहते हैं। तो बातचीत हम आपसे कर लेते हैं। आपका नाम सर?
प्रकाश राम।
प्रकाश राम। तो आप यहीं से लोकल रहने वाले हैं या फिर कहीं बाहर से हैं?
पीछे से झारखंड से रहने वाला हूँ, यहाँ पंद्रह साल से रहता हूँ।
अच्छा, ये बाकी सभी लोग भी शायद आप सब लोग बाहर से ही हैं। एक बार दिखाएं, मैं सहयोगी से कहूँगा कि ऐसे करके दिखा दें। ये तमाम लोग जो है, और देखिए मिशन को यहाँ तक, जो मिशन बाबा साहब का है उससे कितना लगाव है। तो अभी भी ये लोग डटे हुए हैं बातचीत करने के लिए। जी, मैं बात कर रहा हूँ चंद्रशेखर आज़ाद को लेकर के। जैसे कि ये आ, हरियाणा में नोटिफिकेशन जारी हो गया है कि चुनाव होंगे अब, और चंद्रशेखर आज़ाद यहाँ पाँच तारीख को आने वाले भी हैं, पाँच सितंबर को। तो क्या सोचते हैं आप चंद्रशेखर आज़ाद को लेकर के?
मेरा सोच ये है जी कि चंद्रशेखर जी का हाथ मजबूत किया जाए, वो आगे बढ़े, उनका जो कर्म है, जो धर्म है, जो कर रहे हैं, उनका जो कार्य है वो बहुत श्रेष्ठ है।
मैं उनका टीवी पे भी देखता हूँ, अभी उन्होंने इतना मेहनत किया, इतना संघर्ष किया है, जिससे नगीना लोकसभा सीट से जीतकर संसद में पहुँचे। इतने संसद हैं, इतने लोग, बहुत लोग 500 कुछ संसद जीत के गए हैं, लेकिन कोई संसद ने S C S T O B C के लोगों को आवाज़ नहीं उठाते। चंद्रशेखर भाई जो हैं हमारा, उन्होंने हर मुद्दे पे, चाहे वो गरीब का हो या शोषित का हो या वंचित का हो या किसी भी व्यक्ति के साथ शोषण हो रहा हो, हर बात पे उन्होंने आवाज़ उठाता है, उठ, उठाते हैं, आरक्षण पे आवाज़ उठाते हैं, नौकरी पे आवाज़ उठाते हैं, ये पहलवानों के ऊपर इतना वो किया, उनके ऊपर आवाज़ उठाते हैं। तो हमें तो गर्व है जी, हमें गर्व ये है कि ऐसा भाई हमारा अभी एक पहुंचा है संसद में। हमारा सोच है, हमारा विचार है, हमारे सभी लोगों को ऐसा सोच विचार है कि हमारा संसद में वहाँ।
भाई साहब कह रहे हैं कि कम से कम पचास सांसद वहाँ संसद में होने चाहिए, तो कैसे होंगे मतलब वो बताइए ना।
हाँ होने चाहिए। आज़ाद समाज पार्टी काम कर रही है और भाई भी काम कर रहे हैं और एक दिन मेहनत रंग लाएगा और आज़ाद समाज पार्टी के पचास क्या सौ संसद संसद भवन में रहेंगे।
आइए आइए, जैसे कि आगे आइए, आगे आइए,
उनका काम करने का तरीका और उनका जज्बा, जैसे कि उन्होंने गरीबों के लिए बहुत बड़ा बड़ा काम किया, योगदान दिया, मतलब कि हर माता बहन है उनका जो मतलब कि आशीर्वाद जो मिलता है। और हमारे समाज, हमारे क्या जो अदर समाज है उनके लिए भी उन्होंने बहुत मेहनत की है और बहुत काम कर रहे हैं और आने वाले समय में एक ये सीएम के तौर पे काम करेंगे।
सीएम के तौर पे आप आइए, इधर आइए, इधर आइए, आते जाइए, आते जाइए, भागिए मत जी। आप बताइए क्या सोचते हैं चंद्रशेखर आज़ाद को राजनीति में कहाँ दिखना चाहते हैं? आज देश की सबसे बड़ी पंचायत में पहुंच चुके हैं और अब आपके बीच में भी वो एक बहुत बड़ी रैली करने वाले हैं फरीदाबाद में।
जी हाँ जी, वो पृथला विधानसभा में पाँच सितंबर को आ रहे हैं, ये सूचना मिली है। और हम तो ये चाह रहे हैं कि हमारे चंद्रशेखर भाई आज़ाद हमारे सीएम की पद पर भी बैठे और हम पूरी कोशिश करेंगे और वही दहाड़ेंगे और हम पचास क्या हम सौ भी संसद में खड़े कर देंगे आज़ाद भाई समाज के लिए, हम खूब मेहनत करेंगे। और हम चाहते हैं कि जो आज तक ना कोई ओबीसी, एससी, एसटी किसी के लिए भी किसी ने आवाज़ तक आज किसी संसद में नहीं उठाया गया, और आज हमारे आज़ाद भाई समाज खड़े हुए और संसद में हमारे लिए उन्होंने आवाज़ उठाया। और सभी किसी भी आज तक मैं भी इतने न्यूज़ देखता हूँ, टीवी देखता हूँ, लेकिन जिस दिन वो पहले दिन ही संसद में गए थे और पहले दिन ही उन्होंने इतनी आवाज़ निकाली थी हमारे लिए, वो वो हमारे लिए इतना उन्होंने लड़ा और आगे बढ़े और नगीना लोकसभा से वो जीत के आज संसद में बैठे हैं। और आज हमें उम्मीद है कि वो सीएम पद पे भी बैठेंगे। जय भीम।
सीएम पद पे बैठेंगे, नगीना से वो सांसद बने, भाई साहब कह रहे हैं बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है पार्टी के साथ।
जी बहुत दिल तन से मन से लगे रहेंगे भीम आर्मी में। इनके पीएम बनाने की मेरी कोशिश बहुत जारी रहेगी। पीएम
इधर से सीएम, इधर से पीएम,
अरे वही सर जो भी प्रधानमंत्री बनने का मैं सोच रहा हूँ कि आज संसद बने हैं प्रधानमंत्री बने। हाँ मेरी हंजोड़िया है वो बने। मेरी लगन है कि मैं मेहनत करूँगा मैं मैं मेहनत करूंगा जितने हो सके, जितने भाईचारा सबसे रह, रहेगा, सबको मिला जुला के सबके यहाँ से जैसे भी वोट हम अधिक से अधिक उनके क्रम से उनके हाजिर रहेंगे।
कैसे कैसे बनेंगे आप लोग वोट? तो वोट दोगे तब ना उनकी पार्टी आगे बढ़ेगी। आप तमाम लोग वोट तो पहले बीजेपी, जेजेपी, कांग्रेस को करते आए हरियाणा में, तो कैसे अब क्या बदलाव आएगा?
सबको देखते गए लेकिन आज आज भीम आर्मी को हम देंगे, हम अपने जितना है उतने भीम आर्मी को हम समझाएंगे कि भाई सबरे भीम आर्मी को देना है वोट, आज़ाद समाज पार्टी को जो केतली छाप है उन्हीं को देना है। इसी को बात को बारे को विराम देता हूँ।
अच्छा, क्या आपको लग रहा है, क्या आपको लग रहा है क्या आ, पार्टी हरियाणा में एक मजबूत स्थिति पैदा कर देगी?
कर देगी।
तो वोट मिलेंगे चंद्रशेखर आज़ाद को?
ज़रूर मिलेगा। चंद्रशेखर आज़ाद को वोट मिलेगा यहाँ से।
वोट मिलेगा?
मिलेगा।
आप क्या मानते हैं?
हमारे जो आज़ाद सम, आज़ाद समाज पार्टी के लोग हैं जितने भी को भी हम जागरूक करेंगे।
आगे आ जाइए, आगे आ जाइए।
अपना वोट का अधिकार है जो उस दिया जाएगा चंद्रशेखर पार्टी को। जो भी, भी लोग को हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जागरूक कर रहे हैं। अधिक से अधिक लोगों को अपने साथ जोड़ रहे हैं।
अच्छा, आप तमाम लोग चंद्रशेखर के साथ जुड़ना चाहते हैं, सब जुड़ना चाहते हैं? एक बार ज़रा हाथ खड़े कर दें सब लोग, थोड़ा सा एक आ, दूर से देखेंगे हम, थोड़ा हम प्रयास करेंगे। अच्छा, आप तमाम लोग, ये तमाम लोग चंद्रशेखर आज़ाद के हाथों को मजबूत करने के लिए कहीं ना कहीं संकल्पित हो चुके हैं और बाकी जो बातचीत है उसको आगे बढ़ाते हैं। बाबूजी, चंद्रशेखर आज़ाद को लेकर कुछ आरोप भी लगते हैं, आप देखते भी होंगे। कुछ लोग कहते हैं कि भाजपा जो है कहीं ना कहीं उसके पीछे है या कांग्रेस उसके पीछे है और बहुजन समाज पार्टी को ख़त्म करने के लिए ही इस प्रोडक्ट को लाया गया है।
वो ठीक है, मायावती जो भी किए वो ठीक है, लेकिन आज उन्हीं को ही और हम लोगों को then है कि ये भीम आर्मी चंद्रशेखर भाई जो खाड़ हो रहे हैं, ये मायावती इतने सीटों पर संसद को खाड़ किया, एक भी नहीं आए, लेकिन एक ही सीट पर जो है चंद्रशेखर जी जो है ना खाड़ हुए नगीना से कि वो जीत गए। तो ये हम लोगों को उम्मीद है कि नवयुवक है और वो हर जगह से वो अपना प्रत्याशी जरूर निकालेंगे। जो भी एम उत्तर प्रदेश में जो चुनाव है वहाँ तो सौ परसेंट वहाँ जीतना है, जो कि अभी चुनाव आ रहा है। और यहाँ हरियाणा के अंदर में जहाँ तक कोशिश होगा वहाँ तक ये भीम आर्मी का ही कंडक्ट निकल सकता है।
अच्छा, कैसे निकलेगा थोड़ा समझाइए। आज अभी तक तो तमाम जो प्रवासी लोग भी हैं, यहाँ का जो लोकल है, दलित समाज की बात करें तो हरियाणा का जो वोटर है, खासकर जो दलित वोटर है, वो बीजेपी, कांग्रेस या फिर जेजेपी या फिर जो हमारी और पार्टियां रही हैं उनके साथ ही लगा रहा है। तो अब ये कैसे मान लिया जाए कि वो चंद्रशेखर आज़ाद के साथ जुड़ेंगे?
वो बात तो ठीक है, लेकिन हम लोग जो बहुजन को पहले हम लोग देते आए हैं, इस टाइम हम लोग संविधान को बचाने के लिए जो है ना हम लोग कांग्रेस में एनडीए को हम लोग समर्थन दे करके हम लोग बहुजन समाज को ना दे करके हम लोग संविधान को बचाने के चक्कर में हम लोग जो है इस वोट को हम लोग दे दिए, लेकिन अब जो है संविधान जब बच गया, 400 नहीं पार किया, तो हम लोगों को उम्मीद है कि हम लोगों के अंदर में शक्ति है। उस शक्ति को चंद्रशेखर को अभी नहीं तो कल है अवश्य होगा कि कल आने वाला समय में चंद्रशेखर ही इस देश का प्रधानमंत्री बनेगा।
चलिए बाकी बाबूजी आप आइए इधर। क्या लगता है आपको कि अब कांग्रेस बीजेपी का पाला छोड़ करके और ये जो बहुजन समाज है अब इसके पास एक विकल्प है चंद्रशेखर आज़ाद को लेकर के, जैसे बाबूजी ने बताया, तो आपको क्या लगता है कि अब समय आ गया है?
समय आ गया है, ज़्यादा देर नहीं है, बहुत थोड़ी ही देर है। चंद्रशेखर भाई फील्ड में दौड़ रहे हैं, शेर वही हैं, शेर बनेंगे। हाँ।
चलिए आप क्या मानते हैं?
चंद्रशेखर भाई जो भी काम कर रहे हैं अच्छा कर रहे हैं और उनके साथ में हम लोग सहयोग करेंगे जम के।
तन मन धन वोट भी चाहिए।
हाँ वोट देंगे सर, अपने साथियों से भी दिलाएंगे, जो नहीं जानते उसके बताएंगे भी।
तो वो लोग हाँ, आप क्या मानते हैं?
हाँ जी सर। चंद्रशेखर भाई अच्छे आदमी हैं और सबके लिए बीच में जाके काम भी करते हैं, सबका बात भी सुनते हैं, गरीब से लेके हर आदमी को तबके तक, और अच्छे आदमी है और आगे चल के वही सांसद भी बनेंगे।
मतलब पब्लिक के बीच में जाना, जो पीड़ित हैं उनसे मिलना, उनके दुख दर्द, उनकी तकलीफ को समझना, ये कहीं ना कहीं एक प्रभाव डाल रहा है लोगों में।
हाँ बिल्कुल सही बात है सर। हाँ।
आप कभी उनसे मिले हैं?
मिले नहीं है सर, फोटो में देखे।
अच्छा, फोटो में या वैसे देखा है?